हमारे साथ बदमाशी किया है। हम लोग कोई ऑर्डर नहीं दिए तो बहुत लोग हमसे जलने वाले हैं ना मैम। हो सकता है कोई पैसा फेंका होगा छोटे अधिकारी के मुँह पे।
हाँ हाँ हाँ।
आ गए होंगे
राजधानी पटना में Graduate Chaiwali से मशहूर प्रियंका गुप्ता को कौन नहीं जानता। उन्होंने राजधानी पटना ही नहीं बल्कि कई शहरों में भी अब अपनी पहचान बना ली है। राजधानी पटना में जो भी सेलिब्रिटीज पहुंचते हैं वो प्रियंका गुप्ता के दुकान पर जरूर जाते हैं। उनके साथ चाय की चुस्कियां लेते हुए और सेल्फी खिंचवाते हुए भी नजर आते हैं। लेकिन बीते दिन कुछ ऐसा हुआ कि प्रियंका गुप्ता को रोते गाते राजद सुप्रीमो के पास पहुंचना पड़ा। आखिर ऐसा क्या हुआ कि प्रियंका गुप्ता को रोते हुए राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के दरबार में हाजिरी लगानी पड़ी, आइए जानते हैं। दरअसल गुरुवार को पटना नगर निगम ने Graduate Chaiwali की दुकान को हटा दिया। वो अपना ठेला पकड़कर रोती रही, लेकिन नगर निगम ने उनकी एक ना सुनी। बाद में वो रोते हुए राजद सुप्रीमो के पास मदद के लिए पहुंची। ये सारी घटना गुरुवार की दोपहर की बताई जा रही है, जब नगर निगम ने Graduate Chaiwali का ठेला वहां से हटा दिया। प्रियंका गुप्ता रोते हुए मीडिया कर्मियों से बातचीत कर रही थी और कह रही थी कि मैं रोजगार देती हूँ, फिर भी सरकार मेरे साथ गलत कर रही थी। इस पूरे वाक्य के बाद वो राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के पास पहुंची। वहां पहुंचकर उन्होंने कहा कि उन्हें कोई स्थायी जगह दिलवा दी जाए, लेकिन उन्हें लालू प्रसाद यादव से कोई खास मदद नहीं मिली। हमारे साथ की गए बातचीत में प्रियंका गुप्ता ने ये बताया कि वो Lalu Yadav के पास पहुंची थी और उन्होंने एक चिट्ठी लिखकर देने के लिए कही है और कहा है कि वो उस चिट्ठी को मुख्यमंत्री तक पहुंचा देंगे। प्रियंका ने यहाँ ये भी कहा कि हम तोड़फोड़ करने वाले छात्र नहीं हैं, हम धरना पर नहीं बैठ सकते, लेकिन अब ये करेंगे भी क्यों? हम चाहते हैं कि सरकार कुछ ऐसा करे कि मैं अपने दुकान को स्थायी कर सकूं,
देंगे लेकिन मुझे गवर्नमेंट की हेल्प चाहिए अब।
क्योंकि मैं छह लोगों को रोजगार देती हूं। लेकिन मैंने ऐसा क्या किया कि मेरी दुकान को हटा दिया गया है। यहाँ उन्होंने ये भी कहा कि पटना नगर निगम ने उन्हें कोई नोटिस नहीं दिया। बाद में हमारे द्वारा किए गए बातचीत में उन्होंने ये भी बताया कि वो पटना नगर निगम के लोग नहीं थे, कुछ ऐसे लोग थे जो जबरदस्ती आकर के प्रियंका गुप्ता के दुकान को हटाकर ले गए। आगे प्रियंका ने कहा कि मेरा स्टॉल जहां था वहां किसी को कोई परेशानी नहीं थी। मेरे बोरिंग रोड में कई दुकान और हैं। यहाँ प्रियंका गुप्ता ने ये कहा कि बोरिंग रोड जैसे जगह पर कई दुकानें हैं, कई स्टॉल हैं, लेकिन उन्हें क्यों नहीं हटाया जाता? लेकिन मुझसे इतने सारे लोग जलने लगे हैं, मेरी इतनी चर्चा हो गई है कि मेरे दुकान को हटाया जाने लगा। बावजूद इसके कि मैं लोगों को रोजगार देती हूँ, मुझसे जलने वाले हजार हैं। हालांकि प्रियंका गुप्ता ने यह भी कहा है कि अब उन्होंने नगर निगम से परमिशन ले ली है और उनका दुकान जहां था वो वहीं अपने दुकान को लगाएंगी।
थाने।